प्रिय विद्यार्थियों, हमारी ये क्लास यूपी board के class 6 के स्टूडेंट्स के लिए है, जो विद्यार्थी छठी कक्षा में पढ़ते हैं और जिनकी इंग्लिश वीक है, खास तौर पर उनके लिए ये हमारी प्लेलिस्ट है। तो ऐसे सभी छात्र जो यूपी board से हैं और class 6 में पढ़ते हैं, उनका इस क्लास में स्वागत है। आप अपने ऐसे ही फ्रेंड्स को इस क्लास से जोड़ें जिनकी इंग्लिश वीक है और जिनको ट्यूशन की कोई प्रॉब्लम है। ऐसे सभी विद्यार्थी अगर वो रेगुलर इस क्लास से जुड़े रहेंगे तो हम ये वादा करते हैं कि आपका पूरा कोर्स, आपकी पूरी बुक आप अपने घर से ही बहुत अच्छी तरह से कर पाएंगे, बिना किसी भागदौड़ के, बगैर अपना टाइम वेस्ट किए और बिना किसी ट्यूशन फीस के खर्चे के आप अपना पूरा कोर्स कर सकते हैं। बस शर्त यह है, अपने सवाल जरूर करें हमसे जहां आप समझ नहीं पा रहे हैं और रेगुलर रहें। तो देखिए, जो बुक हम यहां आपको पढ़ाएंगे वो है यूपी board की बहुत ही पॉपुलर किताब जो ज्यादातर बच्चों के पास होती है, काका पब्लिकेशन की a new style of general English. तो आज हम इसी बुक का पहला चैप्टर जो है Parts of Speech, ये आपको पढ़ाएंगे। अब क्योंकि ये क्लास हमारी 6 क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है तो उसी लेवल के हिसाब से हम यहाँ पे आपको पढ़ाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं कि ग्रामर होती क्या है। ग्रामर यानी व्याकरण, इसका क्या उपयोग है, ग्रामर है क्या? तो ग्रामर एक ऐसी स्किल है, ऐसा ज्ञान है जो हमें किसी भाषा को सही से लिखना और सही से पढ़ना सिखाता है। अगर हमें इंग्लिश अच्छे से सीखनी है तो हमें englishgrammar को सीखना होगा। हम यहाँ आपको आपकी कोर्स बुक काका पब्लिकेशन की a new style of general English, इसका फर्स्ट चैप्टर से लास्ट चैप्टर तक पूरा कोर्स कंप्लीट कराएंगे। आज इस बुक का जो पहला चैप्टर है वो है Parts of Speech, जो इस क्लास में हम आपको पढ़ाने वाले हैं। यहाँ पर पहला पॉइंट जो आपको दिया गया है, पहले जरा उसको रीड करते हैं, फिर आपको इसको एक्सप्लेन करेंगे। पॉइंट 1 है अक्षर और शब्द। अंग्रेजी भाषा में कुल 26 यानी 26 अक्षर होते हैं। अक्षरों के मेल से शब्द बनते हैं। अब ये पॉइंट यहाँ पे इन्होंने दिया है, उसको समझाने के लिए इन्होंने कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं। जैसे दिया है R plus A plus T और एक शब्द बना रैट यानी चूहा। अब इन्होंने ये जो एक्सप्लेन किया है यहाँ पे, इसे हम अपने शब्दों में आपको एक्सप्लेन करते हैं जिससे थोड़ा आपको आसानी से समझ में आए। देखिए, अब जो लैंग्वेज हम सीख रहे हैं इस समय वो क्या है? इंग्लिश। हम इंग्लिश पढ़ा रहे हैं। इंग्लिश में कितने अक्षर होते हैं? इंग्लिश में अक्षर होते हैं डियर स्टूडेंट्स 26। इन अक्षरों को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? लेटर।
तो 26 क्या होते हैं? लेटर, यानी कि अक्षर होते हैं इंग्लिश भाषा के अंदर। अक्षर मिलकर के क्या बनाते हैं? शब्द। शब्द को हम अंग्रेजी में क्या कहते हैं? Word. स्पेलिंग क्या है? WORD। तो अक्षर मिलकर के यानी लेटर्स मिलकर के क्या बनाते हैं? Word बनाते हैं। लेकिन क्या अक्षरों का कोई भी समूह, लेटर्स का कोई भी ग्रुप वर्ड बन सकता है, यानी शब्द बन सकता है? ऐसा नहीं है। जरा एग्जांपल से समझिए। यहां पर हमने एक लेटर लिया N, उसमें प्लस किया E, उसमें प्लस किया फिर P। तो ये जो ग्रुप है इसमें हमने तीन अक्षर यानी तीन लेटर्स लिए हैं और इनको मिला दें तो ये ऐसे लिखा जाएगा NEP। लेकिन क्या इसका कोई अर्थ है? इसका कोई अर्थ नहीं है, इसलिए ये कोई शब्द नहीं है, ये कोई वर्ड नहीं है। ये ग्रुप तो है, समूह तो है अक्षरों का, लेकिन ये कोई शब्द नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसका कोई अर्थ नहीं है। अब देखिए, हम इन्हीं अक्षरों को अगर इस क्रम में रखें, सबसे पहले हम P लें, उसके बाद हम E लें और फिर हम N लिखें, तो ये क्या बन जाता है? पेन, PEN। वही अक्षर हमने ऊपर लिए थे, उन्हीं को दोबारा हमने यहां लिया है, लेकिन क्या बदल दिया उनका क्रम। क्रम को हम अंग्रेजी में क्या कहते हैं? ऑर्डर। इनका ऑर्डर हमने बदल दिया तो ये बन गया PEN, pen. तो क्या पेन एक शब्द है? हमारा आंसर होगा यस, क्योंकि पेन का एक अर्थ है। और क्या अर्थ है पेन का? पेन मतलब कलम, जिससे हम लिख सकते हैं। ये मेरे हाथ में आप क्या देख रहे हो? ये मेरा पेन है, बॉल पेन। तो ये एक शब्द है क्योंकि इसका कोई अर्थ है, लेकिन ये कोई शब्द नहीं था क्योंकि इसका कोई अर्थ नहीं था। तो आप ये पॉइंट बहुत अच्छे से समझ लीजिए कि हम शब्द किसको कहते हैं? जिसके साथ क्या हो? अर्थ हो। अक्षरों का ऐसा समूह जिसके पास अर्थ हो, ऐसे समूह को हम शब्द कहते हैं, राइट। हम ये भी कह सकते हैं कि लेटर्स का ऐसा ग्रुप जिसका कोई मीनिंग हो, उसको हम क्या कहते हैं? Word. तो बिना शब्द के कोई अर्थ नहीं होता और बिना अर्थ के कोई शब्द नहीं होता। अगर कोई शब्द है तो कोई ना कोई उसका अर्थ होगा, और जो भी कोई अर्थ है उसके लिए कोई ना कोई शब्द भी बना होगा। तो शब्द वही होता है, अक्षरों का ऐसा समूह जिसके पास अर्थ हो।
अर्थ नहीं है तो वो अक्षरों का समूह, वो लेटर्स का ग्रुप शब्द नहीं हो सकता। अब यहां पे और एग्जांपल देखिए, हमने लिखा यहाँ पे B plus L plus A plus L, तो क्या बन गया ये B L A L। तो क्या ये शब्द है यानी वर्ड है? आपका आंसर होगा सर नहीं। क्यों? क्योंकि इसका कोई मीनिंग नहीं है, और जिसका मीनिंग नहीं वो वर्ड नहीं होता, जिसका कोई अर्थ नहीं वो शब्द नहीं होता। लेकिन अगर हम इसको ऐसे लिखें, पहले B उसके बाद हम A लें, B plus A, और उसके बाद फिर हम L लें, उसके बाद एक और L लें, तो ये क्या बन जाता है B A L L, B A L L, ball means गेंद। तो क्या ये एक शब्द है? आपका आंसर होना चाहिए यस, क्योंकि इसका एक अर्थ है। तो शब्द वही होगा जिसके पास अर्थ होगा, वही वर्ड माना जाएगा जिसका कोई मीनिंग होगा। एक एग्जाम्पल और देखते हैं। हमने ये तीन अक्षर लिए R S I, इनको मिला दिया हमने, तो क्या ये कोई शब्द बना? नहीं बना। क्यों? क्योंकि कोई सेंस नहीं है, कोई मीनिंग नहीं है, कोई अर्थ नहीं है। लेकिन अगर हम ऐसे लिखें इसको, पहले हम एस लिखें, फिर हम आई लिखें, फिर हम आर लिखें, अब क्या बना? SIR। तो क्या ये कोई शब्द है? आपका आंसर होगा यस। ओके, आप हमें क्या कहते हो? सर। तो इस अक्षरों के समूह का एक अर्थ है, इसलिए ये क्या है? शब्द है। तो आप एक बात समझ गए होंगे, लेटर्स का ऐसा ग्रुप, लेटर्स का ऐसा ग्रुप जिसका कोई मीनिंग हो, उसको हम क्या कहते हैं? वर्ड कहते हैं। अगर हिंदी में इसी बात को बोलें तो हम कैसे बोलेंगे? अक्षरों का ऐसा समूह जिसका कोई अर्थ हो, उसको हम शब्द कहते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? अर्थ। अर्थ होना जरूरी है, यानी मीनिंग होना जरूरी है, तभी हम उसको शब्द और इंग्लिश में हम उसे वर्ड कह सकते हैं। तो ये तो आपको समझ में आया कि ये जो शब्द हैं यानी वर्ड्स हैं, बनते कैसे हैं। अक्षरों को मिलाने से शब्द बनते हैं, लेकिन ऐसे शब्द जिनका मतलब ऐसे समूह जिनका कोई अर्थ हो, अक्षरों को मिला के बनते हैं, ये बात सही है, लेकिन बनते तब हैं जब उनका कोई अर्थ हो। अगर अर्थ नहीं है तो उनको हम शब्द नहीं कहते। जैसे इसको हमने शब्द नहीं कहा, लेकिन इसको हमने शब्द कहा। अक्षर तो इसमें भी है 3 और इसमें भी है, लेकिन ये हमारे लिए शब्द है, ये हमारे लिए शब्द नहीं है। तो इसमें एक जरूरी बात क्या है? ऑर्डर, यानी कि क्रम। सही क्रम में जब हम लेते हैं अक्षरों को तो शब्द बन जाते हैं, और अगर उनका क्रम सही नहीं है तो वो शब्द नहीं बनते। तो दो बातें आप समझ गए होंगे, अक्षरों को मिला के शब्द बनते हैं, लेकिन एक क्रम में, एक ऑर्डर में। ऐसा नहीं कि हम उनको कैसे भी लिख दें और शब्द बन जाएगा। राइट ऑर्डर में होगा तो हमारा एक शब्द बनेगा जिसका कोई ना कोई अर्थ होगा। जैसे यहाँ पे पेन का है और इसका यहाँ पे कोई अर्थ नहीं।
तो ये पॉइंट आप बहुत अच्छे से क्लियर समझ लीजिए। मीनिंग होगा तो वर्ड कहेंगे हम ग्रुप को, हिंदी में कहें तो। अगर अर्थ होगा तो वही अक्षरों का समूह कोई शब्द कहलाएगा। जिसका कोई अर्थ नहीं है वो शब्द नहीं हो सकता, जिसका कोई मीनिंग नहीं है वो वर्ड नहीं हो सकता। उम्मीद है ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। अब आपकी इस बुक में अगला जो पॉइंट है वो है शब्दों के भेद, यानी Parts of Speech. जैसे पार्ट्स ऑफ बॉडी, ये मेरी फिंगर हैं, ईयर होते हैं बॉडी में, आईज होती है, नोज, ये डिफरेंट पार्ट्स होते हैं। ऐसे ही जो स्पीच होती है उसके भी पार्ट्स होते हैं, भाषा के भी पार्ट्स होते हैं, और उन पार्ट्स को ही हम क्या बोलते हैं? Parts of Speech, यानी स्पीच पार्ट्स। अब कितने पार्ट्स होते हैं इंग्लिश में स्पीच के, यानी भाषा के कितने पार्ट्स होते हैं? तो पार्ट्स होते हैं 8, यानी 8। englishgrammar के अंदर शब्दों को यानी वर्ड्स को 8 Parts of Speech में बांटा गया है, और वो 8 Parts of Speech कौन से हैं उनके नाम यहां दे रखे हैं: noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. अब इसको जरा मैं आपको नोटबुक में थोड़ा सहज तरीके से समझाने की कोशिश करता हूं। तो आपको क्या बताया गया अभी इस पॉइंट में कि टाइप्स कितने होते हैं, यानी काइंड्स कितने होते हैं वर्ड्स के? 8 प्रकार के होते हैं, जिनमें आपको सबसे पहले पढ़ाए जाते हैं नाउन, क्योंकि ये थोड़ी आसान है और स्टार्टिंग नाउन से ही होती है। किसी भी चीज का नाम हो वो क्या होता है? नाउन। फिर आपको आगे कोर्स में पढ़ाए जाते हैं प्रोनाउन। नाउन और प्रोनाउन से ही जुड़ा हुआ चैप्टर है, Parts of Speech है एडजेक्टिव। इन दोनों की विशेषता बताने का काम कौन करता है? एडजेक्टिव। तो नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव। जब हम नाउन प्रोनाउन की बात करते हैं तो उसमें इंसान भी आ गए, ऑब्जेक्ट्स यानी वस्तुएं भी आ गई। अब इंसान कुछ ना कुछ करते हैं, है ना। इंसान जानवर जो होते हैं, जो लिविंग चीजें होती हैं, सजीव चीजें, वो कुछ ना कुछ करती हैं, और करने को ही englishgrammar में क्या कहा जाता है? वर्ब। हिंदी में आप इसे क्या बोलते हैं? क्रिया। इस समय मेरी क्रिया क्या है? मैं आपको पढ़ा रहा हूं, तो पढ़ाना, इसकी इंग्लिश क्या है? टीच। तो टीच क्या है? एक वर्ब है। अब आगे पढ़ेंगे आप वर्ब के बारे में जो विशेषता बताती है उसको हम क्या कहते हैं? एडवर्ब। लेकिन ये सारी चीजें मैं डिटेल में आपको इस समय नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि आपके सिलेबस में ये नहीं है। जितना चैप्टर में दिया है उतना ही हम पढ़ाएंगे। फिर आगे पढ़ने को मिलेगा आपको प्रीपोजिशन, कंजंक्शन और इंटरजेक्शन। ये जो तीन है ये थोड़े क्या है? टिपिकल है।
लेकिन जैसे जैसे एक एक चैप्टर आप आगे बढ़ते जाएंगे आपको सारे टॉपिक समझ में आएंगे, लेकिन एक साथ सब कुछ समझने की कोशिश नहीं करनी है। जितना सिलेबस में है, जितना लेसन में है, वो 100% आपको क्लियर होना चाहिए। तो class 6 में इस चैप्टर में इतना ही आपको पढ़ाया गया है कि शब्द कैसे बनते हैं। तो हमने बताया शब्द अक्षरों को मिला के बनते हैं और उसमें जरूरी चीज हो जाती है उनका क्रम। ये चीज हमने यहां आपको एग्जाम्पल दे करके समझाई थी। फिर इसमें इस चैप्टर में आपको पढ़ाया गया है कि शब्दों के प्रकार यानी टाइप्स क्या होते हैं। तो अभी हमने आपको बताया कि टाइप्स कितने होते हैं, 8 टाइप्स होते हैं। और उन 8 टाइप्स के हमने यहाँ पे नेम आपको पढ़ने को दिए, noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. तो ये बेसिक जानकारी इस चैप्टर में दी गई है। अब आपको होमवर्क क्या करना है, आपको इस क्लास को अच्छे से कम से कम 2 टाइम्स अटेंड करना है, देखना है, और जो हमने क्वेश्चंस इसमें आपको समझाए हैं उनको इस तरीके से समझना है कि कोई और आपसे पूछे तो आप एक्सप्लेन कर सके। और दूसरा होमवर्क ये है कि जो यहाँ पे Parts of Speech दिए गए हैं, 8 Parts of Speech दिए गए हैं, आपको उनको लिख करके उनकी प्रैक्टिस करनी है। कम से कम 3 टाइम्स या 4 टाइम्स आप उनकी प्रैक्टिस करें कि कोई आपसे पूछे तो आप उन्हें एक्सप्लेन कर सकें। अगली क्लास में फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।